दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल हिंदी पौराणिक कथाएं में। आज 27 नवंबर 2023 साल की सबसे बड़ी पूर्णिमा कार्तिक पूर्णिमा के दिन झाड़ू के नीचे दबा देना यह गुप्त चीज तुरंत ही आपके जीवन के हर कष्टों से मिल जाएगी मुक्ति। माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से आपके जीवन में होगी धन की वर्षा, बन जाओगे आप करोड़पति। दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें, एक साल में 12 पूर्णिमा तिथि पड़ती है, लेकिन इनमें सबसे ज्यादा विशेष और खास महत्व अगर किसी पूर्णिमा तिथि को दिया गया है वह कार्तिक पूर्णिमा तिथि को दिया गया है, क्योंकि इस दिन खुद माता लक्ष्मी जी धरती पर वास करने आती है और अपने दोनों हाथों से अपने भक्तों पर कृपा बरसाती हैं। आज के दिन की गई पूजा साधना क्रिया से एक व्यक्ति को पलटकर के करोड़ों गुना लाभ मिलता है। दोस्तों शास्त्रों में साफ साफ लिखा हुआ है, कार्तिक पूर्णिमा के दिन माता लक्ष्मी जी बहुत ही ज्यादा प्रसन्न मुद्रा में होती है। आपकी जानकारी के लिए बता दें, कार्तिक पूर्णिमा को देव दीपावली के रूप में भी मनाया जाता है। शास्त्रों में बताया गया है कि एक व्यक्ति को दिवाली वाले दिन पूजा करने के बाद जितना लाभ और आशीर्वाद माता लक्ष्मी जी का मिलता है, उतना ही कार्तिक पूर्णिमा के दिन भी की गई पूजा साधना क्रिया से मिलता है। शास्त्रों के अनुसार कार्तिक पूर्णिमा के दिन की हर घड़ी हर पल गंगा जल के समान पवित्र मानी जाती है। इसीलिए शास्त्रों में लिखा हुआ है कि कार्तिक पूर्णिमा के दिन किसी भी शुभ काम को अगर आप शुरू करते हैं, उस काम का लाभ आपको पूरे जीवन काल मिलता रहता है। दोस्तों कार्तिक पूर्णिमा के दिन वैसे तो भगवान विष्णु जी की और माता लक्ष्मी जी की विधि विधान से पूजा पाठ करने चाहिए। शास्त्रों में साफ साफ लिखा हुआ है कि कार्तिक पूर्णिमा के दिन पवित्र नदी में स्नान करना और वेद पुराणों के अनुसार दान करना बहुत ही ज्यादा शुभ और फलदायक होता है। लेकिन अगर आप कार्तिक पूर्णिमा के दिन किसी पवित्र नदी में जाकर के स्नान नहीं कर सकते हैं, आप शास्त्रों के अनुसार दान नहीं कर सकते हैं, लेकिन अगर इस दिन आप सही मुहूर्त पर झाड़ू के नीचे वह गुप्त चीज दबा देते हैं, जिसके बारे में आज के इस वीडियो में हम आपको तंत्र शास्त्र के अनुसार बताने जा रहे हैं, तो मानकर चलिए इस छोटे से उपाय को करने के बाद तुरंत ही आपको माता लक्ष्मी जी का वह वरदान और वह आशीर्वाद मिलेगा, जिसके बाद न केवल आपके जन्म जन्मांतर की गरीबी, परेशानी, कष्ट और समस्याओं से तुरंत के तुरंत आपको मुक्ति मिल जाएगी, बल्कि अगर आपने झाड़ू का उपाय सही मुहूर्त पर कर लिया तो माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से आपके जीवन में धन की वर्षा होगी।
आपके जीवन में धन आने के रास्ते खुल जाएंगे। आपके जीवन में जो धन आएगा उसमें वृद्धि होगी। आपको आपके जीवन के आर्थिक कष्ट और आर्थिक परेशानियों से मुक्ति मिल जाएगी। माता लक्ष्मी जी का आपको वह वरदान और वह आशीर्वाद मिलेगा जिसके बाद आपका भाग्य प्रबल हो जाएगा। इस छोटे से उपाय को अगर आपने कार्तिक पूर्णिमा, जिसको हम लोग देव दीपावली के रूप में भी मानते हैं, इस दिन कर लिया तो मानकर चलिए दोस्तों, फिर आपके जीवन में आपको सफल होने से कोई नहीं रोक पाएगा और माता लक्ष्मी जी की कृपा से आप अपने जीवन में बहुत ही उन्नति करेंगे, बहुत ही जाएंगे। अब आप सोच रहे होंगे कि कार्तिक पूर्णिमा के दिन झाड़ू का उपाय करके आपको माता लक्ष्मी जी का कैसे आशीर्वाद मिल सकता है, तो आपकी जानकारी के लिए बता दें, झाड़ू का सीधा संबंध माता लक्ष्मी जी से होता है। शास्त्रों में बताया गया है, जिस घर में भी झाड़ू का आदर होता है उस घर में माता लक्ष्मी जी की कृपा सदैव बनी रहती है। उस घर में माता लक्ष्मी जी का वास सदैव बना रहता है और जिस घर में भी झाड़ू का अनादर होता है उस घर में कभी भी माता लक्ष्मी जी वास करने नहीं जाती है। उल्टा उस घर में कई प्रकार की परेशानियां होती हैं, उनका वास हो जाता है। नकारात्मक शक्तियां उस घर में फैल जाती है। इसलिए शास्त्रों में बताया गया है कि अगर आप चाहते हैं कि माता लक्ष्मी जी की कृपा सदैव आपके घर पर बनी रहे तो आपको अपने घर की झाड़ू का हमेशा आदर और सत्कार करना चाहिए। इससे आपको माता लक्ष्मी की कृपा सदैव मिलती रहेगी। झाड़ू स्वच्छता का प्रतीक है और स्वच्छता का संबंध शुक्र ग्रह से होता है। ग्रहों में शुक्र ग्रह को धन संपदा और संपत्ति के लिए जाना जाता है, जो कि मां लक्ष्मी का ही रूप है। मां लक्ष्मी का वास उस घर और स्थान में होता है जहां साफ सफाई होती है। झाड़ू को मां लक्ष्मी के उपकरण के रूप में जाना जाता है। मां शीतला ने भी अपने एक हाथ में झाड़ू धारण की हुई है। जिस प्रकार किताब को पैर मारने से विद्या या मां सरस्वती का अनादर होता है, वैसे ही झाड़ू के अनादर करने से मां लक्ष्मी का अनादर होता है। इसलिए ही झाड़ू को मां लक्ष्मी का रूप माना गया है। दोस्तों, क्योंकि आज माता लक्ष्मी जी धरती पर वास करने आ रही है और अगर आज आपने तंत्र शास्त्र के अनुसार अपने घर की झाड़ू के नीचे वह गुप्त चीज सही मुहूर्त पर दबा दी जिसके बारे में हम आपको इस वीडियो में बताने जा रहे हैं, तो आज ही आपको माता लक्ष्मी जी का वह वरदान और को आशीर्वाद मिलेगा जिसके बाद न केवल आपके जीवन में धन की वर्षा होगी, बल्कि आपको आपके जीवन के समस्त प्रकार के आर्थिक कष्ट और आर्थिक परेशानियों से आपको मुक्ति मिल जाएगी। माता लक्ष्मी जी की कृपा से आपका शुक्र ग्रह मजबूत हो जाएगा और जिस व्यक्ति का भी शुक्र ग्रह मजबूत हो जाता है उस व्यक्ति के जीवन में वह धन संबंधित जो भी निर्णय लेता है।
उस निर्णय से उस व्यक्ति को सिर्फ फायदा पहुंचता है। और आज के दिन किया गया उपाय न केवल आपके बल्कि आपके पूरे परिवार के जीवन में एक चमत्कारी और सकारात्मक बदलाव लाएगा। आपके घर की बरकत होगी, आपके घर की उन्नति होगी। इसीलिए इस वीडियो को लास्ट तक, अंत तक बिना भगाए देखेगा। और अगर आप चाहते हैं कि माता लक्ष्मी जी की कृपा सदैव आप पर और आपके परिवार पर बनी रहे, माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से आप अपने जीवन में बहुत ही उन्नति करें, बहुत ही आगे जाएं, तो दोस्तों पूरी सच्ची श्रद्धा और पूरे विश्वास के साथ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए माता लक्ष्मी जी की जाए और काम कीजिएगा। कमेंट बॉक्स में अपनी राशि भी डाल दी जाएगा ताकि आपकी राशि के अनुसार कोई भी ऐसा उपाय हो जो आज के दिन करके आप लाभ पा सकते हैं, वह आकर हम आपके कमेंट का रिप्लाई में बता देंगे। लेकिन आपसे निवेदन था, वीडियो लाइक करना मत भूलिएगा। तो आपको बता दें दोस्तों, हिंदू पंचांग के अनुसार आज कार्तिक पूर्णिमा का जो सबसे शुभ मुहूर्त बताया जा रहा है वह शाम को छह बजकर चालीस मिनट से लेकर के रात में ग्यारह बजकर बावन मिनट तक का बताया जा रहा है। अब यह जुझारू का को उपाय करना है, तंत्र शास्त्र के अनुसार आपको इसी मुहूर्त पर करना है। आपको क्या करना होगा बहुत ध्यान से सुनिएगा। आपको शाम के वक्त नहा लेना है, धो लेना है, आपको लाल कपड़े पहनने हैं, क्योंकि माता लक्ष्मी जी की पूजा में जब भी लाल रंग का इस्तेमाल किया जाए वह पूजा तुरंत सिद्ध हो जाती है। अब आपको सिर्फ यह करना है कि आपके घर का जो भी पूजा घर है, है जहां भी माता लक्ष्मी जी की कला चित्र रखी हुई है, जहां पर माता लक्ष्मी जी की प्रतिमा रखी हुई है, वहां पर जाकर के आपको बैठना है। सबसे पहले माता लक्ष्मी जी की कला चित्र या प्रतिमा के सामने आपको एक घी का दीपक जलाना है, आपको एक लाल कपड़ा बिछाना है और माता लक्ष्मी जी के सामने लाल कपड़े पर आपको एक ऐसे चांदी का सिक्का रखना है जिस पर माता लक्ष्मी की कला चित्र बनी हो। अब मान लीजिए आपके पास चांदी का सिक्का नहीं है तो आप एक रुपए का सिक्का भी रख सकते हैं, लेकिन इस बात का विशेष करके ध्यान रखिएगा, यह एक रुपए का सिक्का एकदम नया जैसा दिखना चाहिए, करता पीटा बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। अब इस लाल कपड़े पर जिस पर आपने यह सिक्का रखा हुआ है, इसको लपेट लीजिए और मौली धागे से बांध दी है। अब आपको यह करना है कि इस सिक्के को अपने हाथ में पकड़ना है और माता लक्ष्मी जी के बीज मंत्र का जाप ग्यारह बार आपको करना है, क्योंकि जैसा कि आपको हम कई बार बता चुके हैं कि ग्यारह नंबर माता लक्ष्मी जी को बहुत ही ज्यादा प्रिय है। बीज मंत्र है।
ओम महालक्ष्मी ना हम फिर से रिपीट कर दे रहे हैं दोस्तों, ओम महालक्ष्मी नरमा। अब इसी लाल कपड़े पर जिसमें आपने सिक्का रखा हुआ है, इसको ले जाकर के अपने घर की झाड़ू के नीचे दबा लेंगे। इस बात का विशेष करके ध्यान रखिएगा, जो घर के आपके झाड़ू होनी चाहिए वह घर के उत्तर पश्चिम दिशा में रखी होनी चाहिए। घर के उत्तर पश्चिम दिशा में झाड़ू को रख करके ही उसके नीचे आपको यह एक रुपए का सिक्का या चांदी का सिक्का दबा देना है। आज आपको बस इतना उपाय करना है और अपनी दिनचर्या के काम में लग जाना है। फिर आपको कल यानी कि 28 नवंबर को सुबह सोकर के उठाना है, नहाना है, धोना है यह जो आपने झाड़ू के नीचे सिक्का दबाया हुआ है, इसको उठा लेना और ले जाकर की अपनी अलमारी में तिजोरी में दक्षिण दिशा में रख देना है। सिर्फ इतना उपाय आपको कार्तिक पूर्णिमा वाले दिन करना है और यह सिक्का अभिमंत्रित हो जाएगा और यह आपके जीवन में चुंबक बन जाएगा जो धन खींचने का काम करेगा। इस सिक्के की मदद से आपके जीवन में आप खुद देखेंगे कैसे धन आने के रास्ते खुल जाएंगे। आपके जीवन में जो धन आएगा उसमें वृद्धि होगी। यह सिक्का माता लक्ष्मी जी के उस आशीर्वाद और वरदान की तरह आपके लिए काम करेगा, जिसके बाद आपके जीवन में आपको धन संबंधित कई प्रकार की परेशानियों से मुक्ति मिल जाएगी और आप अपने जीवन में धन संबंधित जो भी निर्णय लेंगे उस निर्णय से आपको फायदा पहुंचेगा। तो बस अब इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं, लेकिन आपसे हाथ जोड़कर निवेदन था, वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और कमेंट बॉक्स में जाकर के तुरंत के तुरंत लिख दीजिए।